जय हिंद dear aspirants, this is Divyanshu Pandey and welcome back again in this session. Indian Air Force ने आप सभी AFCAT एस्पिरेंट्स के लिए AFCAT 1 2023 की notification dates रिलीज कर दी हैं। तो इस क्लास में हम ये जानेंगे कि notification dates आपकी क्या रहने वाली हैं, आपका exam कब कंडक्ट होगा, एग्जामिनेशन पैटर्न, syllabus और आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए जिससे कि आप अपने आने वाले AFCAT 1 23 की तैयारी बेहतर कर सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। तो जैसा कि मैं आप सभी को बता रहा हूं कि इंडियन एयरफोर्स ने आप सभी AFCAT के एस्पिरेंट्स यानी कि बोथ मेल और फीमेल को इनवाइट कर लिया है अपने AFCAT 1 2023 की एग्जामिनेशन के लिए। और आपकी जो dates हैं वो फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से शुरू होकर थर्टीएथ दिसंबर 2022 तक आपकी रहेंगी। तो इन dates के बीच में आप सभी AFCAT एस्पिरेंट्स को अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना है जिससे कि आप अपने होने वाले AFCAT 1 2023 के रिटन एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट कर पाएं। इस बार का AFCAT Exam कई मायनों में खास रहने वाला है क्योंकि 8 अक्टूबर 2022 को जब हमारी इंडियन एयरफोर्स अपनी नाइनटीथ एनिवर्सरी मना रही थी तो उसी दिन भारत सरकार ने नोटिफिकेशन जारी करते हुए हमें ये सूचना दी है कि अब इंडियन एयरफोर्स में एक नई ब्रांच आपकी बनाई जाएगी जिसमें आपकी इसमें वैकेंसीज लाई जाएंगी। तो इस बार का जो आपका exam कंडक्ट होगा उसमें एक नई ब्रांच जुड़ने वाली है जिसका नाम है weapon system branch, that is the WSB। इस पर बेस्ड मैंने आपकी वीडियो भी बनाई है। WSB का मेन वर्क क्या होता है उसको आप जाकर देख सकते हो। तो टोटल हमारे इंडियन एयरफोर्स की 6 ब्रांचेस हो चुकी हैं। इस प्रकार से इस बार आपकी जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो भी इंक्रीज होंगी। सबसे पहली आपकी ब्रांच फ्लाइंग, दूसरी WSB, तीसरी ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल, चौथी ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक्निकल, पांचवी मेट्रोलॉजिकल एंट्री ब्रांच और आपकी छठवीं NCC एंट्री ब्रांच है। तो ये जिसमें क्राइटेरिया, जिसमें आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपका मैच होता है उसको आप भर सकते हैं और इंडियन एयरफोर्स में class A as a gazetted officer आप ज्वाइन कर पाएंगे। इस बार की जो आपकी dates रिलीज की गई हैं यानी कि फर्स्ट दिसंबर 2022 से लेकर थर्टीएथ दिसंबर तक, उसमें आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना है, तभी आप जो है अपने आने वाले एग्जामिनेशन के लिए अपीयर हो पाएंगे। और ये माना जा रहा है कि जो आपका exam होगा रिटन एग्जाम फेब के सेकेंड वीक में आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट dates हैं, इसको आप देख सकते हो। नोटिफिकेशन रिलीज फर्स्ट दिसंबर को, starting for submission of ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका फर्स्ट दिसंबर को स्टार्ट हो जाएगा। लास्ट आपकी डेट ऑनलाइन की thirty December. Release date of admit card two weeks before examination रहेगा और आपका एग्जाम फेब के सेकंड वीक तक आपका जहां तक है संभव है वो कंडक्ट करवा लिया जाएगा और रिजल्ट आपका मार्च या अप्रैल मंथ में आ जाएगा। अगर हम बात कर लेते हैं AFCAT Examination की, तो AFCAT का full form air force common admission test होता है, जिसमें आप सभी defence aspirant whether you are male और female, flying branch, ground duty, technical और नॉन टेक्निकल के लिए अप्लाई करते हैं। इंडियन एयरफोर्स ये एग्जाम आपका साल में दो बार कंडक्ट करवाता है, जहां पर आप इस एग्जामिनेशन को पास करके short service commission flying branch में परमानेंट और short service commission ground duties में आप ले सकते हो। age eligibility देखते हैं तो देखिए फ्लाइंग ब्रांच के लिए आपकी एज बिटवीन 20 टू 24 होनी चाहिए। आपकी डीओबी यानी कि डेट ऑफ बर्थ सेकेंड जनवरी 2000 से पहले और फर्स्ट ऑफ जनवरी 2004 के बाद का नहीं होना चाहिए। अगर हम अपर age limit की बात करें तो ऐसे हमारे एस्पिरेंट्स जो डीजीसीए के द्वारा कॉमर्शियल पायलट लाइसेंस है उनके पास, तो उनकी आपकी age eligibility दो साल बढ़ जाती है, यानी कि 26 हो जाती है। और उनकी डीओबी सेकेंड जनवरी 1998 से पहले की और फर्स्ट ऑफ जनवरी 2004 के बाद की नहीं होने चाहिए। Both dates are the inclusive. वहीं ग्राउंड ड्यूटी की बात करें तो एज आपकी बिटवीन 20 टू 26 और सेकेंड जनवरी 1998 से पहले और फर्स्ट ऑफ जनवरी 2004 के बाद आपकी नहीं होनी चाहिए। वहीं बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। मेनली हम अभी फ्लाइंग की बात करते हैं तो देखिए ग्रेजुएट 60% और क्लास ट्वेल्थ में आपका 50% मार्क मैथ और फिजिक्स में होना ही चाहिए। वहीं ऐसे स्टूडेंट जो कि अपना बीटेक या बीई उन्होंने कंप्लीट किया उनके भी ग्रेजुएशन में 60% और 60% आपके क्लास ट्वेल्थ में मैथ और फिजिक्स में होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल रहेंगे अपने फ्लाइंग ब्रांच के लिए। सिलेक्शन प्रोसीजर को देखते हैं तो देखिए रिटन एग्जाम आपका सबसे पहले कंडक्ट होता है, ठीक है। कई फेजेस होते हैं, जिस फेज में आपको बुलाया जाए वहां पर आप अपना एग्जाम दीजिए। फिर ऐसे बच्चे जो अपने रिटन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो उनका कॉल अप लेटर आता है, एएफएसबी इंटरव्यू होता है। सीपीएसएस जो पायलट एंट्री के लिए जाते हैं उनका एक और टेस्ट होता है उसी आपके एसएसबी इंटरव्यू में। फिर मेडिकल एग्जाम आपका और मेडिकली और एसएसबी में आपका जो रिकमेंड रहेगा उसकी पूरी मेरिट लिस्ट बनेगी। उसके बाद आप एयरफोर्स एकेडमी में जाएंगे अपनी ट्रेनिंग को करने के लिए। तो आप सभी डिफेंस एस्पिरेंट्स अपने AFCAT 1 2023 examination की प्रिपरेशन करने के लिए आने वाले एग्जामिनेशन को मद्देनजर रखते हुए SSBCrackExams के AFCAT Exam online course में इनरोल हो जाइए, जहां पर हम आपको AFCAT स्पेसिफिक preparation कराते हैं ऑनलाइन क्लासेस के थ्रू, और आप एक बेहतरीन तैयारी करके अपने आने वाले एग्जाम्स में सक्सेस ले पाएंगे। बात करते हैं एग्जामिनेशन पैटर्न की, तो देखिए जनरल अवेयरनेस Verbal ability in English, numerical ability, reasoning and military aptitude test. Duration आपका टू आवर्स का रहेगा। वहीं आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस इसमें हंड्रेड और टोटल मार्क्स आपके थ्री हंड्रेड रहेंगे। ईकेटी के पेपर, उसमें आपके जो कैंडिडेट्स इसमें शामिल होते हैं वो मैकेनिकल, कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स में देते हैं। Duration 45 minutes, number of questions 50 और मार्क्स इसमें 150 के रहते हैं। न्यू क्वेश्चन पैटर्न आपका अब इंडियन एयरफोर्स ने रिलीज किया है और अब के जो आपके एग्जाम हो रहे हैं तो थोड़ा काफ़ी टफ है, तो इसलिए आपको देखना पड़ेगा। ये जो आपका येलो पोर्शन है वो जनरल अवेयरनेस को शो करता है, यानी जनरल अवेयरनेस से टोटल 25 क्वेश्चन। ब्लू पोर्शन आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी को, तो 20 क्वेश्चन इसके। ग्रीन पोर्शन इंग्लिश एंड या फिर हम बात कर लें वर्बल एबिलिटी की, तो 30 क्वेश्चन। और रेड पोर्शन आपका रीजनिंग एंड मिलिट्री एप्टीट्यूड को शो करता है, जहां से आपके 25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसको आप देख पा रहे हो, general awareness number of questions 25, total marks 75, verbal ability 30, total marks 90, numerical ability number of question 20, total marks 60, reasoning and military aptitude 25 questions और टोटल मार्क्स आपके 75। तो इस तरीके से हर एक करेक्ट क्वेश्चन के लिए थ्री मार्क्स दिए जाएंगे। वहीं आपके गलत आंसर के लिए आपके सही मार्क्स में से वन मार्क्स आपके डिडक्ट कर लिए जाएंगे। ठीक है, अब आते हैं syllabus के ऊपर। तो देखिए, सबसे पहले हम जनरल अवेयरनेस का syllabus देखते हैं, जहां पर आपके 25 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो इसमें history, geography, sports, art and culture, personality, environment, ecology, Indian polity, economics, national international organisation, basic science based knowledge question, science and technology, defence specific आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। वहीं पे आपका वर्बल एबिलिटी का अगर हम syllabus देखें तो इसमें current affair, national international include रहेगा एक साल का पूरा। Detect error in sentence, antonym, synonyms, idiom phrases, comprehension, sentence completion, filling incorrect word, cloze test, sentence rearranging, substitution in a sentence और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, और आपका एनालॉजी आती है। वहीं अगर न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें तो देखिए decimal fraction, time work, average, percentage ना, profit loss, ratio proportion, simple compound interest, time and distance, area, perimeter, probability, तो यही सभी आपके नंबर सिस्टम, क्लॉक्स, ये आपके बने रहते हैं। तो इसको आपको ध्यान देना है, तभी आप बेहतर कर पाओगे। बाकी बात करते हैं reasoning and military aptitude syllabus में, तो वर्बल रीजनिंग और नॉन वर्बल रीजनिंग के क्वेश्चंस आपके आएंगे, तो इस पर आपको ध्यान रखना है और अपनी तैयारी बेहतर करनी है।
अब आप अप्लाई कहाँ पे कर पाओगे, तो ये आपकी लिंक दी हुई है, ठीक है, इसको आप लिख भी सकते हो AFCAT की वेबसाइट पर जाके इंडियन एयरफोर्स की, वहाँ पे अप्लाई कर दीजिएगा फर्स्ट ऑफ दिसंबर से, जब आपकी ये dates notification की स्टार्ट हो जाएंगी ऑनलाइन एप्लीकेशन की। और आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए आधार कार्ड मैंडेटरी है, तो आधार कार्ड जिनका नहीं बना है या फिर कहीं पे उसमें कोई दिक्कत है तो उसको आप सही करवा लीजिए, तभी आप अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन रजिस्टर करवा पाएंगे। अपने रिटन एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करने के लिए आप सभी हमारे कोर्सेज में इनरोल हो जाइए। कोर्सेज अब आपके बैचेस स्टार्ट हैं और बन भी रहे हैं नए बैचेस। अपने एसएसबी इंटरव्यू की तैयारी करने के लिए आप हमारे एसएसबी इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स में आ सकते हैं। सभी कोर्सेज SSBCrackExams आपके लिए अवेलेबल कराया है, जहां पर सभी कोर्सेज के फुल फ्लेज बंडल्स और टेस्ट सीरीज अवेलेबल हैं। इस वॉरियर टेन कोड का यूज करें जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज पे मिलता जाएगा। जय हिंद एंड बेस्ट ऑफ लक।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।